तो गाइज ये है एक brand new smartphone Oppo A fifteen और ये जो फ़ोन है अभी लॉन्च नहीं किया गया है अपने India के अंदर। इस फ़ोन को ऑलरेडी Amazon के ऊपर टीच किया जा रहा था कमिंग सून को लेकर, लेकिन अभी फाइनली अभी जो है Amazon के ऊपर से इसका कमिंग सून का जो बैनर था उसे हटा दिया गया है। और ये जो Oppo A fifteen है ये आज ही मेरे पास आया है। तो वीडियो शुरू करने से पहले ही मैं बता दूं कि एक डमी मॉडल है जिसे देखने के बाद आप फील कर पाएंगे as original Oppo A fifteen को, क्योंकि ये ऑलरेडी डमी मॉडल जो है सेम टू सेम होता है। डिज़ाइन, कलर और इसका वेट सब कुछ बिल्कुल इक्वल रखा जाता है ताकि कस्टमर इसको देखने के बाद डिसाइड कर पाए कि ये जो फ़ोन है बॉक्स के अंदर से निकलेगा तो सेम टू सेम होगा। तो बस आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इस Oppo F fifteen के बारे में। तो ये जो फ़ोन है अभी कंफर्म नहीं करा गया है कि किस प्राइस रेंज में आने वाला है। तो आप लोग वीडियो को देखने के बाद इसका स्पेसिफिकेशन जानने के बाद आप लोग नीचे कमेंट करिएगा कि इसका जो प्राइस है वो क्या रखा जाएगा। ऐसे मैं अपने ख्याल से बताता हूँ कि ये जो फ़ोन है आपको अंडर टेन के देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि ये phone three G B RAM and thirty two G B storage के साथ आएगा। और इससे पहले ऑलरेडी ओप्पो ने अपना जो पुराना मॉडल है ओप्पो ए ट्वेल्व उससे भी नौ हज़ार नौ सौ नब्बे में रखा है, लेकिन अभी जो फेस्टिव सीजन चल रहा है जिसके कारण से इस फ़ोन को लॉन्च किया गया है और उस फ़ोन के जगह पे इसे शायद रिप्लेस किया जाए, जिससे कि ये एक बजट स्मार्टफोन बन जाएगा, जिससे कि ये फ़ोन जो है अंडर टेन के होने वाला है। चलिए अब बात करते हैं इस फ़ोन के स्पेसिफिकेशंस और डिज़ाइन और साथ में फिजिकल ओवरव्यू की। इससे पहले कि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं, वीडियो पसंद आता हो तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, मुझे इसी तरीके से सपोर्ट कीजिए। चलिए बात करते हैं इस Oppo F fifteen की सबसे पहले डिज़ाइन से। तो ये जो फ़ोन है आपको एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन की तरह दिखता है। I mean कि ये फ़ोन आपको एक प्रीमियम स्मार्टफोन की तरह दिखता है, क्योंकि इसका जो बैक पैनल है यहाँ पे आपको ग्लास जैसा फील देता है, मेट फिनिश रखा गया है। तो ये एक अच्छे प्राइस में आपको एक प्रीमियम लुक वाला डिज़ाइन फ़ोन मिलता है। यहीं पे इसका जो थिकनेस है वो आपको एट एम एम देखने के लिए मिलता है, जिससे कि ये फ़ोन यहाँ पे काफ़ी कंफर्टेबल हो जाता है इस फ़ोन को कैरी करना और पकड़ना। दूसरा कि इस फ़ोन का जो वेट है वो यहाँ पे रखा गया है एक सौ अठहत्तर ग्राम के आसपास। तो फ़ोन जो है लाइट वेट है, कंफर्टेबल है। और बात किया जाए इस फ़ोन के कुछ की हाईलाइट्स की, तो इस फ़ोन के बैक साइड में हम लोगों को ट्रिपल रियर कैमरा देखने के लिए मिलता है। सो इसका जो मेन कैमरा है वो थर्टीन मेगापिक्सल का आता है। दूसरा जो कैमरा है माइक्रो लेंस वो दो मेगापिक्सल में मिलता है और जो डेप्थ लेंस है वो भी यहाँ पे दो मेगापिक्सल में देखने के लिए मिल जाता है। तो ये जो Oppo F fifteen है आपको फिजिकल फिंगरप्रिंट के ऑप्शन के साथ मिलता है। यहीं पे हम लोग इस फ़ोन के बैक साइड पे देखें तो यहाँ पे three point five M M jack लगाने का ऑप्शन मिलता है, नॉइज़ कैंसिलेशन माइक दे रखा है और आउटपुट स्पीकर का भी ऑप्शन मिलता है और ठीक सेंटर में आपको चार्जिंग पिन का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। सो यहाँ पे टाइप सी ना देकर micro U S B charging pin दिया गया है। फ़ोन के राइट हैंड साइड पे देखेंगे तो पावर कीज और वॉल्यूम कीज को दोनों को सेटअप करा गया है। और इस फ़ोन के लेफ्ट हैंड साइड पे देखते हैं तो ये जो oppo A fifteen है इसके अंदर आपको डेडिकेटेड सिम ट्रे देखने को मिल जाएगा। और यहीं पे हम लोग अगर बात करें इस फ़ोन के फ्रंट के, तो फ्रंट में आपको एक सेल्फी कैमरा मिलता है। सो ये फाइव मेगापिक्सल के साथ आ जाएगा। और ये जो oppo A fifteen है इसका जो डिस्प्ले साइज है वो आपको यहाँ पे six point two five two inch का एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ आता है, सात सौ बीस इंटू सोलह सौ का। तो ये जो फ़ोन है आपको बयालीस सौ तीस एम एच बैटरी के साथ मिलता है। और इसका जो अपना कलर ओएस है वो सेवन पॉइंट टू देखने के लिए मिलेगा, जो कि बेस्ड है एंड्रॉयड वर्जन टेन के ऊपर। और इसका जो हार्डवेयर है यहाँ पे हम लोगों को थ्री जी बी का रैम और थर्टी टू जी बी का स्टोरेज देखने के लिए मिलेगा। और इसका जो processor है इसके अंदर हम लोगों को मीडियाटेक का देखने के लिए मिलता है, I mean MediaTek Helio P thirty five. और जो processor टाइप है यहाँ पे वो आपको ऑक्टा कोर देखने के लिए मिल जाएगा। अभी ये कंफर्म नहीं है ये जो है वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ के साथ आता है या फिर टू पॉइंट जीरो गीगाहर्ट्ज़ के साथ। तो ये कुछ की हाईलाइट्स था इस oppo A fifteen के बारे में। तो I think कि आप सबको इस फ़ोन का डिज़ाइन जो है काफ़ी पसंद आने वाला है, क्योंकि ये फ़ोन अभी फ़िलहाल Blue Colour में ही मिल देखने को मिलेगा। आप गूगल कर लो, अमेजॉन कर लो, फ्लिपकार्ट कर लो, कहीं भी अभी इस फ़ोन का जो कलर है फ़िलहाल ब्लू देखने के लिए मिलता है। तो जो मेरा मेन पर्पस था आज का इस फ़ोन का फर्स्ट लुक दिखाना, तो ऑलरेडी इसका जो डिज़ाइन है ऑलमोस्ट काफ़ी बढ़िया है, प्रीमियम टाइप का यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक दीजिएगा और आप लोग मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसी तरीके से नए नए वीडियो लेकर आता रहता हूँ और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, बस मुझे इसी तरीके से सपोर्ट करते रहें। तो बस आज के लिए इतना ही, मैं फिर मिलूँगा नए वीडियो में नए unboxing गैजेट के साथ।